तो मैंने मंगाया है कैरियर का एक split AC, जैसे कि आप मेरे पीछे देख रहे हो, यहाँ पर split AC हमारा आ चुका है और अब इसकी इंस्टॉलेशन होने वाली है। तो ये है Carrier 1.5 ton 3 star split inverter AC और ये मैंने मंगाया था लगभग थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ में, लेकिन इस समय अमेज़न और फ्लिपकार्ट पर इसकी कीमत हो गई है लगभग थर्टी सेवन थाउजेंड। तो काफ़ी सस्ता और बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का air conditioner है ये। इसके अंदर डुअल फिल्ट्रेशन सिस्टम दिया गया है, पीएम 2.5 फिल्टर दिया गया है, इसके अलावा एचडी फिल्टर भी इसके अंदर दिया गया है और कंडेंसर कॉइल कॉपर की है। सबसे अच्छी बात यह है इसके ऊपर हमें एक साल की वारंटी मिल रही है और इसके जो कंप्रेसर है उस पर हमें दस साल की वारंटी दी गई है। इंस्टॉलेशन टीम बहुत ही जल्दी आ जाती है और इंस्टॉलेशन के लिए आपको अलग से सिक्सटीन हंड्रेड रुपी चार्जेस देने होते हैं। इसके अलावा अगर आपको स्टैंड वगैरह लगवाना है तो उसके अलग से चार्जेस देने होते हैं। और इसके साथ जो वायर वगैरह आई है, इसके अलावा अगर आपकी और भी वायर अगर लगेगी या पाइप आपका लगेगा तो उसके आपको अलग से चार्जेस देने होंगे। तो मुझे यहाँ पर इंस्टॉलेशन टीम आ चुकी है और यहाँ पर मुझे सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ इंस्टॉलेशन के और एक स्टैंड मैंने लिया है जो एक्सटर्नल यूनिट के लिए, आउटडोर यूनिट के लिए जो स्टैंड लिया है तो साढ़े सात सौ रुपये का वो है। तो मेरे लगभग पच्चीस सौ रुपये इंस्टॉलेशन में खर्च होने वाले हैं। यहाँ पर ये कनेक्ट कर रहे हैं, ये इसकी इंडोर यूनिट है, यहाँ पर इसको ये कनेक्ट करने वाले हैं। और अगर हम इसमें जो रेफ्रिजरेंट है गैस की बात करें तो इसके अंदर आर थर्टी टू गैस लगने वाली है, डीसी रोटरी कंप्रेसर है इसके अंदर। नॉइज़ लेवल की बात करें तो 42 डीबी तक का नॉइज़ लेवल इसके अंदर दिया गया है। इसके अंदर जो किट दी गई है इसके अंदर रिमोट कंट्रोल, वारंटी कार्ड सारा दिया गया है और एक्स्ट्रा पाइप भी इसके साथ आई हुई है। तो मुझे एक्स्ट्रा पाइप या एक्स्ट्रा वायर की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है क्योंकि मेरा जो आउटडोर यूनिट है वो काफ़ी पास में ही लगने वाला है। तो यहाँ पर ये फिट कर रहे हैं, यहाँ पर बहुत ही प्रॉपर तरीके से जो प्रोफेशनल इंजीनियर हैं कैरियर के, काफ़ी अच्छी इंस्टॉलेशन यहाँ पर कर रहे हैं, आप देख सकते हो। तो हमारी इंडोर यूनिट यहाँ पर फिट हो चुकी है, लगभग ये इन्होंने यहाँ पर इंस्टॉल कर दी है। और उसके बाद ये जो इसकी आउटडोर यूनिट है वो भी इसको इंस्टॉल करेंगे इसके बाद। तो ये अब आप देख सकते हो इसको भी ये ओपन कर रहे हैं। ये है इसकी आउटडोर यूनिट। Inverter ac का फ़ायदा ये होता है, ये आपकी बिजली की काफ़ी बचत कर देता है। इसका कंप्रेसर लगातार चलता नहीं रहता है। डीसी इन्वर्टर आर थर्टी टू आप देख सकते हो यहाँ पर। और बैक साइड में भी मैं यहाँ पर भी दिखा देता हूँ, यहाँ इसके जो कॉपर के टर्मिनल टर्मिनल लगे हुए हैं। इसके अलावा जो कंडेंसर कॉइल है वो कॉपर की है। पीछे की तरफ मैश जाली दी गई है जिससे कि जो मच्छर वगैरह है या जो उल्टी सीधी चीज़ें हैं वो इसके अंदर ना जाएं। साथ ही साथ जो कॉपर पाइप है वो भी मिली है। और ये मैंने एक स्टैंड मंगाया है इनसे, जो आउटडोर यूनिट के लिए ये स्टैंड है, और इसके इन्होंने मुझसे लगभग सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ चार्ज किए हैं।
और ये हमारा आउटडोर यूनिट बाहर लग जाएगा, यहाँ पर लग चुका है, ये आप देख सकते हो, मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो ये हमारी आउटडोर यूनिट भी लग चुकी है और ये है हमारी किट। इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है मैं एक बार दिखा देता हूँ। यूज़र मैनुअल इसके अंदर दिया गया है, वारंटी कार्ड दिया गया है, इस पर हमें एक साल की वारंटी मिलती है और इसके कंप्रेसर पर 10 साल की वारंटी दी गई है। यहाँ पर एक एनवलप भी दिया गया है और इसके अलावा इसके कुछ ये नट बोल्ट टाइप के दिए गए हैं जो कि अभी यहाँ पर लग जाएंगे। और ये है इसका रिमोट कंट्रोल, बहुत ही कमाल का रिमोट कंट्रोल है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर दो ट्रिपल ए साइज़ की बैटरीज लगने वाली हैं। तो हमारा एसी इंस्टॉल हो गया है। अब मैं इसे ऑन करके दिखा देता हूँ। यहाँ से मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा डिस्प्ले आपको एसी के ऊपर दिखाई दे रहा है। तो इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी बड़ा है। यहाँ से आप स्विंग का बटन दे रखा है, इससे आप इसकी स्विंग को ऑन ऑफ कर सकते हो और भी सारे फंक्शंस यहाँ मिल जाते हैं। यहाँ से हम मोड चेंज कर सकते हैं, इसके अंदर कूल, ड्राई, इस तरह के सारे मोड इसके अंदर मिल जाते हैं। और साथ ही साथ फ़ैन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए यहाँ दिया गया है। और जो डिस्प्ले पर आपका जो डिस्प्ले आ रहा है, एलईडी डिस्प्ले है, उसे भी आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो इस बटन से, क्योंकि रात में मान लीजिए आप सो रहे हो तो इसकी लाइट काफ़ी तेज़ दिखाई देगी, तो उसे आप बंद भी कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर हमें टाइमर का बटन दिया गया है। सारे फंक्शंस हमें यहाँ मिल जाते हैं और काफ़ी बढ़िया रिमोट है। टर्बो का फंक्शन भी इसके अंदर दिया गया है। अगर आप टर्बो प्रेस कर दोगे तो यहाँ पर इंस्टा कूलिंग हो जाएगी। और इसका नॉइज़ लेवल भी काफ़ी कम है, 42 डीबी का नॉइज़ लेवल यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का inverter ac है। अगर आप इसे परचेज करना चाहते हो तो इसका बाय लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाकर आप इसे परचेज कर सकते हो। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।